हाय गाइस, आज हम लोग बात करेंगे कि Geekyshows Channel को बनाने के पीछे वजह क्या थी। तो वजह जानने से पहले हम लोग उस वक्त में चलते हैं। उस वक्त ना तो फोर जी था, ना ही हिंदी चैनल्स का इतना क्रेज़ था, जो आज आप देख सकते हैं कि आज कोई भी चैनल क्रिएट करता है और अच्छा खासा सब्सक्राइबर्स का कम समय में भी हो जाता है और देखते भी हैं लोग, क्योंकि आज क्लिक बेट का ज़माना आ गया है, लोगों को जल्दी सीखना है, ये सारी चीज़ें आ गई हैं। जब मैंने क्रिएट किया था तब इतना सारा चैनल नहीं था, कुछ गिने चुने चैनल थे जो कि काफ़ी अच्छा पढ़ाते थे वे लोग, आज भी पढ़ाते हैं लेकिन उतने ज़्यादा फेमस नहीं है, ये बात है। तो उस वक्त मैंने क्रिएट किया था जब फोर जी नहीं था, थ्री जी था, रिलायंस स्मार्ट का सिम चलता था, एयरसेल का सिम चलता था, डेटा पैक बहुत ही महंगा था, उस वक्त मैंने क्रिएट किया था। तो क्यों क्रिएट किया था उस वक्त? बिकॉज उस वक्त तो फोर जी भी नहीं था, लोग देखते भी इतने ज़्यादा नहीं थे, पैसा तो मोटिव नहीं रहा होगा, जाहिर सी बात है, वरना उस वक्त ये क्रिएट करना बिल्कुल भी फ़ायदेमंद नहीं था, क्योंकि लोग देखते नहीं थे, लोगों के पास डेटा था ही नहीं इतना ज़्यादा कि वो लोग इसमें खर्च करें, मतलब पैसा भी नहीं था कि इसमें खर्च करें। तो क्यों बनाया था? इसके पीछे दो वजह थी, मतलब इस चैनल को बनाने के पीछे मेरी दो कारण थे। पहला कारण था कि मैं इस चैनल को जब मैं बना बनाया था मैंने, तब मैं फाइनल प्रोजेक्ट अपना कर रहा था। उस वक्त मुझे, मैं अपने प्रोजेक्ट में फंस रहा था कॉन्सेप्चुअल चीज़ों पर, जैसे कि मेरे प्रोजेक्ट में मुझे फॉर लूप यूज़ करना था, लेकिन फॉर लूप यूज़ करना मुझे आता था पहले से कि फॉर लूप को ऐसे ऐसे इसका सिंटेक्स ऐसे होता है, इसको इस तरीके से यूज़ करते हैं और उसको प्रोजेक्ट में यूज़ करना था, लेकिन प्रोजेक्ट में उस तरीके से उसको यूज़ नहीं करना था। मेरी जो जानकारी थी वो अधूरी थी। मैंने सीखा था कि फॉर लूप को सिर्फ एक तरीके से ही लिखा जा सकता है, जबकि फॉर लूप को कई और तरीक़ों से भी लिखा जा सकता था, लेकिन मुझे वह बताया नहीं गया था और ना ही मैंने कहीं से सीखा। मैंने बस सीखा कि हाँ ये फॉर लूप है और फॉर लूप को ऐसे ही लिखा जाता है और ये इसका वैरायटी ही यही है और इसका कोई भी और तरीका नहीं लिखने का। जब मैं प्रोजेक्ट बनाने लगा तब मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि ये फॉर लूप है, मैं जानता हूँ कि यहाँ पर लूप लगेगा, फॉर लूप लगेगा, फिर ये फिट क्यों नहीं हो रहा, मेरा काम क्यों नहीं करके मुझे दे रहा। तो वहाँ मैं फंसने लगा था। तो मैंने इसको पैसा मैंने खर्च किया और मैंने यूट्यूब में सर्च किया, बिकॉज गूगल में हम लोग सर्च करते थे, आर्टिकल पढ़ते थे, ट्यूटोरियल्स पढ़ते थे, तो उससे काम बनता नहीं था। तो हमने मैंने क्या किया, मैंने पैसा खर्च किया और यूट्यूब में बेसिकली पैसा खर्च नहीं किया था, कुछ चीज़ें होती हैं मैं आपको यहाँ नहीं बता सकता, जिससे चीज़ें आसान हो जाती हैं, आपको इंटरनेट मिल जाता है। तो मैंने वो किया हुआ था और मैं सर्च कर रहा था यूट्यूब पे, मैंने अपना टॉपिक सर्च किया, लेकिन टॉपिक सर्च किया मैंने तो मुझे मिल ही नहीं रहा था, कॉन्सेप्चुअल चीज़ें थी ही नहीं। मैंने जैसे कि एग्जांपल आपको फॉर लूप का बता रहा था मैं, तो फॉर लूप मैंने इसमें सर्च किया तो फॉर लूप का एक प्रोजेक्ट आ जा रहा है। अब उस प्रोजेक्ट के किसी दो मिनट, कहीं किसी पार्ट में दो मिनट में उसने फॉर लूप बताया होगा। अब उस फॉर लूप को समझने के लिए मुझे वो पूरा प्रोजेक्ट का वीडियो देखना पड़ रहा था, और जब मैं उस पूरे प्रोजेक्ट के वीडियो को देख लेता था तब मुझे पता चलता था कि इसने भी वही तरीका बताया हुआ जो तरीका मुझे पहले से पता है। मुझे तो दूसरा तरीका जानना था कि इसको और किन किन तरीक़ों से आप लिख सकते हैं उस फॉर लूप को, मुझे वो जानना था। तो उसमें तो मेरे दिमाग में आता था कि भाई आप मुझे प्रोजेक्ट क्यों दिखा रहे हो, मुझे प्रोजेक्ट नहीं देखना है, मुझे सिर्फ कॉन्सेप्ट जानना है कि फॉर लूप को और किन किन तरीक़ों से लिखा जाता है, मुझे ये बता दीजिए। उसके बाद मैं अपने आप इस प्रोजेक्ट, इस फॉर लूप को अपने प्रोजेक्ट में इम्प्लीमेंट कर लूँगा, मुझे ये बस जानना था। लेकिन ऐसा कुछ था ही नहीं अवेलेबल इंटरनेट पर। सब प्रोजेक्ट बेस्ड कॉन्सेप्ट थे और प्रोजेक्ट बेस्ड कॉन्सेप्ट में उस प्रोजेक्ट के हिसाब से उस फॉर लूप को लिखा गया था, जो मेरे प्रोजेक्ट में फिट नहीं बैठ रहा था। ये प्रॉब्लम हुआ। तो मैंने सोचा कि ये कमी है, लोग कॉन्सेप्ट को हल्के में ले रहे हैं। मैंने क्या किया, मैंने कॉन्सेप्ट को भारी में लिया और एक फॉर लूप को जिन जिन तरीक़ों से लिखा जा सकता है मैंने वो सारे तरीके कॉन्सेप्चुअली बताने शुरू किए। फिर आपको जो भी तरीका लगता है कि आपके प्रोजेक्ट में फिट बैठेगा आप उसको यूज़ कर लीजिए। तो यही तरीका मैंने शुरू से फॉलो किया, आज भी मैं वही फॉलो करता हूँ। मैं कॉन्सेप्चुअल चीज़ें अलग रखता हूँ डेप्थ में और प्रोजेक्ट को अलग रखता हूँ। कॉन्सेप्चुअल आपका एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए फिर आप उसको अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं होगा। लेकिन आप प्रोजेक्ट बेस्ड कॉन्सेप्ट सीखेंगे तो आपको सिर्फ इतना समझ में आएगा कि उस प्रोजेक्ट के या फिर उस टाइप के प्रोजेक्ट में उस कॉन्सेप्ट का कैसे यूज़ किया जाता है, बस इतना ही आपको समझ में आएगा। फिर जब आप किसी और टाइप के प्रोजेक्ट को बनाएंगे तो फिर आप फंस जाएंगे, उसी कॉन्सेप्ट का वहाँ पर इंप्लीमेंट नहीं कर पाएंगे। तो ये दिमाग में मेरे क्लियर हो चुका था कि कॉन्सेप्ट को सीखना बहुत ज़रूरी होता है, वो भी डेप्थ में। इसीलिए मैंने हमेशा से अपने ट्यूटोरियल्स में, वीडियोस में कॉन्सेप्ट को ज़्यादा महत्व दिया है और कॉन्सेप्ट को मैं डेप्थ में सिखाता हूँ। उसके बाद जब कॉन्सेप्ट एक बार ख़त्म हो जाता है उसके बाद मैं प्रोजेक्ट में जाता हूँ और प्रोजेक्ट में मैं उसको यूज़ करता हूँ और जैसे मर्जी वैसे यूज़ कर सकता हूँ। इसीलिए मुझे प्रोजेक्ट बनाने में कभी भी ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई बिकॉज़ मैंने इस रूल को फॉलो किया है। अगर एरर भी आता है तो ईजिली डिबग हो जाता है मेरे से बिकॉज़ मैंने कॉन्सेप्ट को बहुत ही हार्ड तरीके से पढ़ा हुआ है, डिटेल में, डेप्थ में। तो एक ये कमी मुझे दिख रही थी, इस वजह से मैंने सोचा कि Geekyshows एक चैनल बनाया जाए। वेबसाइट तो मेरे पास पहले से ही था इस नाम से, तो मैंने इस चैनल को बनाया और यहाँ पर मैंने उसी रूल को फॉलो करते हुए सारे वीडियोस अपलोड करने शुरू किए और डेप्थ में बताना शुरू किया, जो कि आज तक मैं फॉलो कर रहा हूँ और आगे भी मैं यही फॉलो करूँगा। तो ये एक वजह थी। दूसरी वजह इसमें ये थी कि मैं एक कम्युनिटी बिल्ड करना चाहता, मैं चाहता चाहता था कि एक पढ़े लिखे लोगों की भीड़ जमा हो जाए, फिर हम लोग भीड़, पूरा भीड़ जब जमा होता है तो वो एक भीड़ मिलके कुछ भी कर सकता है। तो मैं करना क्या चाहता था, मैं करना चाहता था इस कम्युनिटी को बनाकर स्कूल को बेहतर बनाना चाहता था। मैंने स्कूल में, मैंने मिडिल स्कूल में पढ़ाई की है, मतलब सरकारी स्कूल में मैंने पढ़ाई की है, मिडिल स्कूल, हाई स्कूल, इस तरीके से मैंने अपना, मेरा जो ज़्यादातर समय बीता वह सरकारी स्कूल, सरकारी कॉलेज में ही बीता है, जहाँ पर बहुत ही पुअर क्लास की पढ़ाई होती थी उस वक्त। अभी का तो पता नहीं, लेकिन उस वक्त होती थी और कंप्यूटर का तो नामो निशान भी नहीं था। है कॉलेज में आपको मिला भी तो आधा से ज़्यादा कंप्यूटर बंद पड़ा रहता था और स्कूल में तो मिला ही नहीं। तो मैं चाहता था कि ये ठीक हो जाए। कॉलेज के बारे में मैंने नहीं सोचा था, मैंने सोचा था स्कूल को ठीक किया जा सकता है। मैं अपने आसपास के जो मेरा सरकारी स्कूल था मैं इसको ठीक करना चाहता था। मैंने कम्युनिटी ही इसी वजह से बनाने के बारे में सोचा हुआ था कि चैनल के साथ एक कम्युनिटी बिल्ड हो जाएगा मेरा, फिर मैं क्या करूँगा, मैं डोनेशन लूँगा। और डोनेशन का लिंक भी मैंने रखा अपनी वेबसाइट पे, चैनल पे भी मैं लोगों से कहता था कि डोनेट करें और इसका पैसा मैं कैसे यूज़ करूँगा ये भी मैंने शुरू में बताया हुआ था कि जो भी पैसा डोनेट किया जाएगा उसको मैं स्कूल को बेहतर बनाने में, मे बी कंप्यूटर लैब, उसमें जो भी रूल फॉलो करना होता है सरकारी स्कूल में आप ऐसे नहीं कर सकते, आपको डीसी से लेना पड़ेगा अनुमति, उसके बाद चीज़ें होती थी। तो वो सारी चीज़ें मैं करने के लिए रेडी था। अगर वैसे पॉसिबल नहीं होता तो क्लब था हमारे मोहल्ले में, बहुत सारे मोहल्ले में आजकल गांव में आप देखेंगे क्लब रहता है जहाँ पर लड़के कैरम वगैरह खेल खेलते हैं, महात्मा गांधी जी के जयंती पे कंपटीशन होता है। उस तरह की जगह पर मैं एक छोटा सा लैब बना सकता था, लाइब्रेरी बना सकता था। तो उस तरह की चीज़ें मैंने सोची थी कि चीज़ों को सोसाइटी को जो एजुकेशन के मामले में उसको ऐसे इम्प्रूव किया जाए, इसलिए मैंने कम्युनिटी बिल्ड करने का सोचा हुआ था। ये मेरी दूसरी वजह थी। लेकिन अफसोस की लिंक मैंने रखा हुआ था अपनी वेबसाइट पे डोनेशन का, लेकिन किसी ने भी डोनेट नहीं किया। मुश्किल से मैं आपको बता रहा हूँ, इन सात सालों में मेरे पास दस से पंद्रह हज़ार रुपये डोनेशन आया, इससे ज़्यादा डोनेशन आया ही नहीं। मेरी उम्मीद ख़त्म हो चुकी थी तो मैंने उसको हटा दिया। मैं अब डोनेशन का लिंक भी मैं अपनी अपनी साइट से और बाकी सब जगहों से मैंने हटा दिया हुआ है, तो उसकी उम्मीद अब मुझे नहीं है। लोग देना ही नहीं चाहते। आप समझिए कि अगर ये मेरा जो मेरी जो सोच थी वो अगर सक्सेसफुल होती तो क्या हो सकता था। आप सोचिए, मेरे चैनल पे अभी चार लाख सब्सक्राइबर है, मान कर चलते हैं कि दो लाख सब्सक्राइबर है। अगर एक एक रुपया भी अगर सब लोग पे करते हैं तो महीने का दो लाख रुपया आता है, और दो लाख रुपये से अच्छा खासा स्कूल का डेवलपमेंट हो सकता था, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा बिल्ड हो जाता, कंप्यूटर लैब हो सकते थे, लाइब्रेरी हो सकती थी अच्छी खासी मोहल्ले में। और मैं अपने तक ये सीमित नहीं रखने वाला था, मेरा प्लान बड़ा था। मैं चाहता था कि पहले अपने मोहल्ले से शुरू करूं, because आपका घर अगर टूटा हो तो आप बाहर जाके महल नहीं बना सकते दूसरों के लिए, वरना वो नहीं हो पाता है, वो पॉसिबल ही नहीं है। इसलिए मैंने सोचा था कि मैं अपने मोहल्ले से पहले शुरू करूंगा, फिर धीरे धीरे आस पड़ोस में ये चीज़ें लेकर जाऊंगा, लेकिन कुछ भी नहीं हो पाया। ये मेरा असफल हो गया प्रयास जो था वो असफल हो गया, किसी ने डोनेट नहीं किया। लोग देना ही नहीं चाहते, लोग बस लेना चाहते हैं। लोग खर्च कर देते हैं बेकार की चीज़ों में, लेकिन सही चीज़ों पे लोग नहीं खर्च करना चाहते। सही चीज़ें सब सरकार करे, लोग ऐसी सोचते हैं। स्कूल अच्छा सरकार बना के दे, सड़क अच्छा सरकार बना के दे, लेकिन शराब मैं अपने पैसे से पी लूँगा। पीवीआर में मैं आठ सौ रुपये खर्च करके खुद मूवी देख लूँगा और पॉपकॉर्न और कोक में उड़ा दूँगा। ये सारे काम मैं कर लूँगा, लेकिन जो अच्छी चीज़ें हैं जो आपके आसपास मोहल्ले को अच्छा बना सकती हैं, वो काम सरकार करे। ऐसी सोच है हमारी, हमारी सोसाइटी की ऐसी ही सोच है, आपकी भी सोच ऐसी है और मेरी भी सोच ऐसी थी, लेकिन मैंने इसको बदला था और मैं चाहता था कि ये आप लोग भी बदलें और पूरा एक कम्युनिटी बन जाए अच्छा सा हमारा, लेकिन वो नहीं हो पाया, जिसका मुझे हमेशा अफसोस रहेगा, because मैंने प्रयास किया था उसके लिए, लेकिन वो नहीं हो पाया। खैर, उसके बारे में अब मैं नहीं सोचता हूँ। मेरे से जितना अभी हो पाता है मैं करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन ये बड़ा हो सकता था, बहुत बड़ा हो सकता था, लेकिन लोगों ने सपोर्ट ही नहीं किया उस वक्त। अब भी नहीं करते हैं, मैं समझता हूँ। अभी भी मैं अगर कर दूँ तो कोई नहीं देगा, एक रुपया भी लोग अपनी जेब से डोनेट नहीं करना चाहते।
ये मैंने सोचा था कि इससे ट्रस्ट बिल्ड हो जाएगा तो लोग देंगे, लेकिन नहीं देते हैं लोग, देते ही नहीं है, आप चाहे जितना भी कर लो। तो ये दूसरी वजह थी, लंबा नहीं खींचता मैं इसको, अपने दिल के अरमान बयां करके। तो ये दूसरी वजह थी इस चैनल को बनाने के पीछे, जो कि असफल रही, लेकिन एक सफल रही। मैं कॉन्सेप्चुअल चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ आज भी और मैं उसी को कैरी करूँगा आगे भी, और उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको थोड़ा बहुत ज़रूर फ़ायदा मिलेगा, आपको अच्छा अच्छी नौकरी मिले, अपनी फैमिली को अच्छे तरीके से देख पाएँ और उनके सपोर्ट कर पाएँ, और अपनी सोसाइटी को भी अगर आप और बेहतर बना पाएँ तो उसके लिए भी आप ज़रूर से प्रयास कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।